हेलो फ्रेंड्स, आज से मैं Reading Comprehension का एक सेशन शुरू कर रहा हूँ IBPS PO के लिए। IBPS PO के लिए ये इसमें PO प्रीलिम लेवल का और मेंस दोनों लेवल मैं कवर करूँगा। ठीक, आज से ये एक सेशन, एक सीरीज मैंने आरसी का शुरू कर दिया है, तो आप लोग ये सेशन ज़रूर देखिए। इसमें आप लोगों को आरसी सॉल्व करने का एक अच्छा अप्रोच, क्योंकि बेसिकली आरसी में बहुत सारे लोगों को क्या प्रॉब्लम होता है कि चूँकि आरसी लेंदी होती है तो वो पढ़ते हैं, उसके बाद क्या होता है कि वो एक पैराग्राफ पढ़े, दूसरे पे गए, जैसे दूसरे पे गए वो, उन्हें क्या हुआ, पिछला वाला पैराग्राफ का कंटेंट क्या था बेसिकली उसे समराइज करना वो भूल जाते हैं और उसका जो पूरा थीम होता है उस पैसेज का उन्हें भूल जाता है। ठीक, तो हम अपना आरसी करते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ अगर आप चैनल पे आते हैं और आपको कंटेंट अच्छा लगता है, if you like the content of this channel then please do not forget to subscribe this channel, please subscribe. Okay, तो चलिए हम शुरू करते हैं अपना Reading Comprehension. और हाँ, एक चीज़ की ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आज मैंने पहला सेशन लिया है तो काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है। अगर आप लोग पूरा ये पढ़ेंगे तो आप लोगों को पता चलेगा एक ह्यूमन लाइफ के बारे में, इंसान कैसे रहता है, how, how should we will live our life actually, किस तरीके से हमको अपनी ज़िंदगी जीनी चाहिए, कैसे हम how we actually expect from others and how we do for others. तो हमें ये सारी चीज़ें इसमें सीखने को मिलेंगी। चलिए शुरू करते हैं अपनी आरसी की पहली लाइन से। The happy man is the man who lives objectively. एक हैप्पी मैन वो होता है जो अपनी ज़िंदगी को ऑब्जेक्टिवली जीता है, यानी जिसके ज़िंदगी में बहुत सारी, बहुत सारी वो, अ, बहुत फ्यूचर इनिशिएटिव नहीं होता है, जैसे अभी बहुत परेशानियों को लेके नहीं चलता, बहुत सब्जेक्टिव होके आप ऐसे कह सकते हैं, बहुत सब्जेक्टिव होके नहीं चलता। लाइक वो किसी चीज़ के बहुत, अगर उसे कोई प्रॉब्लम है, ऑब्जेक्टिव का बेसिकली मतलब क्या हुआ कि मान लीजिए अगर हमें कोई प्रॉब्लम है तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि उस प्रॉब्लम को के और डेप्थ में जाते हैं, उसमें से और दस प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, सोचते हैं कि ये भी हो सकता है वो भी। और कुछ लोग क्या होते हैं कि एक प्रॉब्लम अगर उनके लिए क्रिएट हुआ तो वो उसके सोल्यूशन को ढूँढने में लग जाते हैं। तो पहला लाइन यही कह रहा है कि the happy man is the man who lives objectively. एक हैप्पी मैन वही होता है जो लाइफ को ऑब्जेक्टिवली जीना जानता हो। Who has free affections and wide interest, जिसके अफेक्शंस फ्री हो, यानी जो हर किसी से स्नेह करता हो, जि-, जिसके मन में किसी के लिए हेट ना हो, जो हर किसी से प्रेम करता हो, वाइड इंटरेस्ट हो। Who secure his happiness through these interest, और वो जो इंटरेस्ट जो अपने पास रखता हो, the interest he actually has, has with himself, वो उन इंटरेस्ट के साथ क्या करे, अपने हैप्पीनेस को through these interest and affections and through the fact that they in turn make him an entity of interest and fondness. क्या करे कि वो जिस भी तरीके का अपना एक इंटरेस्ट अपने पास रखता है, उसी इंटरेस्ट, उसी अफेक्शन के थ्रू वो क्या करे, अपनी खुशियों को ऑब्जर्व करे। द फैक्ट दैट, फैक्ट क्या है कि दे इन टर्न अपने मतलब क्या होता है कि जो वो उम्मीद करते हैं दूसरे से, make him an entity of interest and fondness to many others. क्या करता है उनको ना बहुत सारे लोगों के लिए अफेक्शन का एक पॉइंट बना देता है, यानी कि वो इतने फ्री अफेक्स अफेक्शनेट होते हैं कि उनको किसी से कोई हेट नहीं होता, वो सबसे एक बराबर, एक, एक समान, एक सिमिलर प्रेम, सब सिमिलर अफेक्शन करते हुए चलते हैं। ठीक, to be recipient of affection, recipient मतलब होता है प्राप्त करने वाला, ऑब्जर्व करने वाला। To be recipient of affection is a potent cause of happiness, यानी कि एक, एक ऐसा पर्सन जो अफेक्शंस को ऑब्जर्व कर लेता हो कहीं से, यानी कि आप कहीं रास्ते में, सपोज दैट आप कहीं रास्ते में जा रहे हो, कहीं आप जर्नी कर रहे हो, रास्ते में आपके बगल वाली सीट पे कोई बैठा हुआ मिल गया, आपने क्या किया, बात करते करते पता चला आप, आप कहीं और के हैं, वो कहीं और का, बट एक टाक आपने शुरू कर दिया उससे, उस पर्सन से, और क्या पता चला कि कुछ दूर जाते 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 आप एक का एक, आप एक दूसरे का एक ऐसा अफेक्शन बन गया कि लग ही नहीं रहा आप दोनों को एक दूसरे से कि आप दोनों एक दूसरे से क्या हो, अननोन हो, लाइक इस तरीके का। तो वही वो लाइन करा है कि to be recipient of affection is a potent, मतलब होता है सबसे इंपॉर्टेंट, एक प्रबल, बहुत मजबूत, यानी कि एक ऐसा पर्सन जो जानता हो कि उसे अफेक्शन कैसे पाना है, उसके हैप्पीनेस का ये जो रेसिपिएंटनेस होता है ये इसका सबसे मेन काज होता है उसके हैप्पीनेस का। But the man who demands affection is not the man upon whom it is bestowed. Bestowed मतलब होता है कि किसी को प्राप्त, किसी को देना, किसी के ऊपर जाना, यानी कह रहा है कि एक बंदा जो किसी से डिमांड करता है अफेक्शन की, obviously affection is the thing which can't be demanded by anyone, हम किसी से अफेक्शन की डिमांड नहीं कर सकते। This is the thing which is if we give to someone then we will get it in return. अगर हम किसी को देते हैं तो रिटर्न में हम ये चीज़ पाएंगे। यानी कि ये लाइन क्या कह रहा है ना कि man who demands affection is not the man upon whom it is bestowed. एक व्यक्ति, एक पर्सन जो इसकी डिमांड करता है उसको कभी ये अफेक्शन मिलता नहीं है, क्योंकि ये डिमांड से और सप्लाई से क्या करने वाली, पूरी की जाने वाली कोई चीज़ नहीं है। This is the thing which come to you when you, you actually give to somebody, ठीक है ना। जब आप अफेक्शन किसी को देते हो तब अफेक्शन दूसरी तरफ से आपकी ओर रिटर्न में आता है। चलिए अगली लाइन पे चलते हैं। The man who receives liking is, एक पर्सन जो लाइकिंग को, जो लोगों की पसंदगी को, जो लोगों के अफेक्शन को रिसीव करता है, बेसिकली स्पीकिंग जनरली अगर सामान्य तौर पे कहा जाए तो the man who gives it. देखा मैंने कहा था ना कि this is the thing which we get in return when we give to, we get in return when we give to somebody. ये कह रहा है, देखिए लाइन में भी कह रहा है कि the man who gives it, एक पर्सन जो किसी को स्नेह देता है, जो किसी को अफेक्शन देता है, उसे ये क्या होता है, वापस मिलता है। But it is, but it is useless to attempt to give it as a calculation. बहुत देखिए कितना इंपॉर्टेंट बात है, लेकिन ये यूजलेस है कि आप काउंट करके देते हो, कि आप कैलकुलेट करते हो कि हमें फला से एक्स से हमें इतना अफेक्शन करना है, वाई से हमें इतना अफेक्शन करना है, जेड से इतना। X Y Z is just a May be a person name. तो आप इनको ऐसे नहीं कर सकते, कैलकुलेट करके आप किसी से अफेक्शन नहीं कर सकते, क्योंकि जैसे ही आपने कैलकुलेशन लगा दिया अफेक्शन में तो वो अफेक्शन अफेक्शन नहीं रहेगा, that is just a business. वो फिर आपका प्यार, आपका अफेक्शन नहीं रहेगा, वो बिजनेस हो गया, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट लाइन पे चलते हैं। In the way in which one might lend money at interest, और ये उसी तरीके से हो गया, यानी कि अगर आप काउंट करके किसी से अफेक्शन करते हो तो ये बिल्कुल उस तरीके से हो गया जैसे एक जो लेंडर होता है ना, जिससे आप पैसा उधार लेते हो या जो पैसा उधार देता है इंटरेस्ट पे, ये बिल्कुल उसकी तरीके का हो गया कि आप जैसे किसी को इंटरेस्ट पे कोई चीज़ दे रहे हो, लाइक आप कैलकुलेट करने का मतलब क्या हुआ, जैसे कोई चीज़ आपके पास है नहीं या है भी तो आप बहुत महंगी है और आप उसको, अ, इंटरेस्ट ऐड करके देना चाहते हो ताकि सामने वाला जब आपको वापस करे तो इंटरेस्ट के साथ वापस करे, नहीं तो it doesn't happen with affection. Affection के साथ, लव के साथ ऐसा नहीं होता है। क्या होता है, it is a free thing which we gives freely to someone, then it actually come back to us, comes back to us in a free mode, ठीक ना। हम इस पर किसी तरीके का कोई इंटरेस्ट चार्ज नहीं कर सकते। अगर हम किसी को फ्रीली थोड़ा सा प्यार देते हैं, थोड़ा सा अफेक्शन देते हैं, तो सामने वाला शायद हमें अपने आप से भी ज़्यादा अफेक्शन हमें दे सकता है, ठीक ना, बट उसमें किसी भी तरीके का कोई कैलकुलेशन वर्क नहीं करना चाहिए। चलिए आगे चलते हैं। For accumulated affection is not honest. Accumulated मतलब जो जोड़ा घटाया गया हो, यानी एक ऐसा अफेक्शन जो हम सोच लेते हैं कि इनको, इनसे इतनी ही बात करनी है, इनसे नहीं बोलना है, इनसे, इनसे कम अफेक्शन रखना, इस तरीके का जो अफेक्शन होता है उसमें कोई ऑनेस्टी नहीं होती है, उसमें किसी भी तरीके की ऑनेस्टी नहीं होती, ईमानदारी नहीं होती है, ठीक। आई होप आप लोग अच्छे से समझ रहे होंगे। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को एक एक पॉइंट अच्छे से समझा सकूँ, ठीक। एंड इज़ नॉट, आगे लाइन चलिए, and is not felt to be so by the beneficiary. और जो बंदा सामने होता है आपका अफेक्शन लेने के लिए, उसको भी ऐसा एहसास नहीं होता है कि जैसे आप उसको एक सही अफेक्शन दे रहे हो, यानी कि जैसे लगता है उसको भी ये एहसास होने लगता है कि शायद आप उसको कैलकुलेटिव, शायद एक्यूमुलेट करके, जोड़ घटा करके आप उसको अफेक्शन दे रहे हो। यानी कि अगर आपको ज़रूरत है तो आप सामने वाले को अफेक्शन दे रहे हो, आपको नहीं ज़रूरत है तो आप सामने वाले से अफेक्शन नहीं दे रहे हो। जनरली आज की दुनिया में क्या होता है, यही होता है ना कि आपको किसी से मतलब होता है तो आप किसी के पास फ़ोन का, फ़ोन कॉल करते हो, नहीं होता है तो आप कभी बात नहीं करते हो। उस तरीके का अफेक्शन हमारा किसी के साथ नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट लाइन कहता है what then can a man do who is doomed because he is enclosed in self. कह रहा है कि फिर क्या किया जा सकता है, एक आदमी क्या कर सकता है। व्हाट देन, तब क्या, कैन अ मैन डू, क्या कर सकता है, हु इज डूम्ड, जो डूबा हुआ है बिल्कुल पूरी तरीके से, because he is enclosed in self, जो क्या है, डूम्ड है, मतलब जो कि अपने आप में बिल्कुल क्या है, डूबा हुआ है, ठीक। चलिए नेक्स्ट पैरा पे चलते हैं।
So long as he continues to think about the cause, कह रहा है so long as he continues to think about the causes of the unhappiness, he continues to be self-centered and therefore doesn't get outside of it. कह रहा है कि जब एक बंदा ऐसा होता है जो सिर्फ अपने बारे में सोचता है और सोचता जाता है, continues to think about the cause of his unhappiness, वो अपने ही दुख के बारे में, सिर्फ अपने ही प्रॉब्लम्स के बा-, अपने ही प्रॉब्लम्स के बारे में सोचता जाता है, तो उससे क्या होता है, ही, ही फिर कह रहा है he continues to be self centred, तो वो सेल्फ सेंटर्ड हो जाता है, जिसको कहते हैं ना कि सिर्फ अपने बारे में सोचना। कहते हैं ना कि, आ, कि कभी-कभी हम किसी को एक जैसे कि सटायर के रूप में बोलते हैं कि क्या भाई आप तो किसी और के बारे में सोचते नहीं हो, आपके पास तो टाइम नहीं है, आप तो सिर्फ अपने लिए करते हो या फिर सोचते हो। तो ऐसा अगर आप सिर्फ अपने बारे में सोचते रहते हो तो उसको सेल्फ सेंटर्ड बोलते हैं। And therefore doesn't get outside of it, और वो जो उसका प्रॉब्लम होता है ना, अपने बारे में सोचने की वजह से कभी वो उससे बाहर भी नहीं आ पाता। जैसे इनिशियली मैंने आपको बताया था ना कि दो तरीके के इस दुनिया में इंसान होते हैं, एक जो ऑब्जेक्टिव लाइफ को ऑब्जेक्टिवली जीता है और एक जो सब्जेक्टिवली जीता है। सब्जेक्टिवली क्या होता है कि एक प्रॉब्लम आया, मैंने इनिशियली बताया था, एक प्रॉब्लम आया और उस प्रॉब्लम में दस और प्रॉब्लम को ढूंढेगा। ये बहुत सारे लोगों का नेचर होता है कि उसे लगेगा कि यार ये प्रॉब्लम आ गया तो वो उसके सोल्यूशन पे वर्क नहीं करेगा, उसको उस प्रॉब्लम में और दस प्रॉब्लम दिखाई देंगे। लेकिन एक ऑब्जेक्टिव जो बंदा होता है, जो लाइफ को ऑब्जेक्टिवली जीना पसंद करता है, वो इस किसी प्रॉब्लम के आते ही ना वो इसके सोल्यूशन पे वर्क करने लगता है, वो सोचता है कि इसको कैसे सॉल्व किया जा सकता है। ठीक, तो ऐसे दो तरीके के लोग होते हैं। तो ये जो सब्जेक्टिव वाला है ना, ये, ये सेल्फ सेंटर्ड में आते हैं, ठीक है, केवल अपने बारे में सोचते हैं। फिर आगे वाली लाइन क्या कहता है कि it must be of genuine interest, it must be of genuine interest not by simulated interest adopted merely as a medicine. कह रहा है कि it must be of genuine interest not by simulated interest adopted merely as a medicine. कह रहा है कि इसको किसी भी तरीके से, किसी भी तरीके से इसको मेडिसिन की तरह अडॉप्ट नहीं किया जाना चाहिए। जैसे, जैसे क्या, इसको आपको अपने नेचर में नहीं लाना चाहिए। इस आप सेल्फ सेंटर्ड रहिए, बट इतना नहीं कि ये ही आपका क्या हो जाए, नेचर बन जाए, इसको अडॉप्ट नहीं कर लेना चाहिए मेडिसिन की तरह, ठीक ना। Although this difficulty is real, लेकिन फिर भी क्या है, ये जो डिफ़िकल्टी है, ये यद्यपि कि ये डिफ़िकल्टी क्या है, हालांकि ये समस्या क्या है, वास्तविक है। There is never the less much that he can do if he has rightly diagnosed his trouble. कह रहा है कि हाँ ये प्रॉब्लम है, ये डिफ़िकल्टी है और ये एक वास्तविक समस्या है, लेकिन there is never the less much, लेकिन उससे कम नहीं होगा दैट कि अगर ही कैन डू, वो कोशिश करे करने की, ही कैन डू वो कर सकता है, करे, if he has rightly diagnosed his trouble, अगर वो सही तरीके से अपने ट्रबल को डायग्नोज कर ले, यानी पहचान ले, यानी कि अगर वो सेल्फ सेंटर्ड होके परेशान होने से बेहतर है, हाँ ये कह सकते हैं कि डिफ़िकल्टी जो है वो प्रॉब्लमेटिक है, वो रियल है, लेकिन हाँ अगर वो सोल्यूशन साइड पे वर्क करने जाए तो वो क्या कर सकता है, उसको डायग्नोज कर सकता है, अपने ट्रबल को रिकॉग्नाइज कर सकता है और उससे उसको क्या मिल जाएगा, किसी बहुत सारे तरीके की उसको उसके सोल्यूशन मिल जाएंगे। ठीक, चलिए नेक्स्ट लाइन पे चलते हैं। इफ़ फॉर इंस्टेंस, अगर एग्जाम्पल, इंस्टेंस मीन्स होता है एग्जाम्पल, अगर उदाहरण के तौर पे देखा जाए, हिज ओ, ओ मतलब होता है कष्ट, पीड़ा, दुख, his woe is due to a sense of depravity, conscious और अनकॉन्शियस, मे बी उसका जो दुख है ना वो कॉन्शसनेस या अनकॉन्शसनेस की वजह से हो, ठीक ना। He can first influence his conscious mind that he has no reason to feel sinful. वो हो सकता है कि सबसे पहले क्या करे, he can first influence his conscious mind, यानी कि जो हमारी जो चेतना होती है उसको वो क्या कर सकता है, उसको इन्फ्लुएंस करता है। कैसे, he has no reason to feel sinful, कि उसके कोई वजह ही नहीं है कि वो सिनफुल यानी किसी तरीके का कुछ भी बुरा फील करे। एंड देन प्रोसीड, और तब वो क्या करे, थोड़ा प्रोसीड करे to plant this rational conviction in his unconscious mind. तब वो क्या करे, ये जो दोष सिद्धि वाली बात है, जो ये दोष देना नहीं देना, कन्विक्शन जो है बेसिकली, इसको ये प्लांट करना शुरू कर दे रेशनली। कहाँ, एक रेशनल कन्विक्शन किसमें, अपने अनकॉन्शियस माइंड में। फिर क्या कहता है, कंसर्निंग हिमसेल्फ मीनवाइल, और तभी वो अपने आप को क्या करे, कंसर्न में अपने आप को ले ले with some more or less but not neutral activity. But क्या करे कि सम मोर और लेस, कुछ ज़्यादा कुछ कम, बट नॉट न्यूट्रल एक्टिविटी, लेकिन वो अपने आप को क्या करे, कोई न्यूट्रल एक्टिविटी में ना रहे, मतलब कि कभी भी कोई सल्यू-, कोई प्रॉब्लम आए तो उसके सोल्यूशन के एस्पेक्ट पे ना सोचे, ठीक ना, वो थोड़ा कम या ज़्यादा वो उससे और प्रॉब्लम, प्रॉब्लम ही क्रिएट करने को सोचे। ऐसे, ऐसा बेसिकली ये लाइन कहने की कोशिश कर रहा है। कह रहा है, अगला लाइन कह रहा है कि if prospers is diminishing the sense of immortality, if it is possible that genuine unbiased interest will be arise spontaneously. कह रहा है कि if the prosperous is diminishing the sense of immortality, कह रहा है कि एक जो प्रॉस्परस जो होता है, जो आपका वैभव होता है, वो क्या कर रहा है, in diminishing the sense of immortality, वो क्या कर रहा है, अनैतिकता की आपकी जो छवि है, आपका जो सेंस है, उसको डिमिनिश कर रहा है। इट इज़ पॉसिबल, तो ये संभव है दैट कि genuine unbiased interest will arise spontaneously, तब शायद को जेन्युइन जो आपके जो थॉट्स होंगे, जेन्युइन जो अनबायस्ड इंटरेस्ट्स होंगे, ठीक ना, वो क्या होंगे, डेवलप होंगे। अदरवाइज अगर ये चीज़ें नहीं होती हैं, अगर आपकी इमॉर्टलिटी नहीं कम होती है, तो आपके बायस्ड थिंकिंग या आप बायस्ड थिंकिंग डेवलप होती रहेगी, आप सेल्फ सेंटर्ड रहेंगे, एक प्रॉब्लम में दस प्रॉब्लम देखने की प्रॉब्लम जो है कि वो बनी रहेगी। ठीक, चलिए, तो आपने इन दोनों पैसेज को बेसिकली समझ लिया, काफ़ी इंटरेस्टेड आरसी है ये, आप लोग खुद भी समझ रहे होंगे। ठीक, चलिए आगे चलते हैं।
If trouble is self pity, if trouble is self pity, he can deal with it in the same manner after first persuading himself that there is nothing extraordinary unfortunate in his circumstance. कह रहा है कि कोई भी ट्रबल, कोई भी कष्ट, कोई भी पीड़ा क्या है, अगर खुद पे दया करने के लिए है, it's self pity, he can deal with it, तो वो उससे इससे भी डील कर सकता है इन द सेम मैनर, उसी तरीके से, आफ्टर फर्स्ट प्रिजुएडिंग हिमसेल्फ, पहले वो अपने आप को समझा करके, अपने आप को परसुएट करके दैट कि there is nothing extraordinary unfortunate, कि इससे ज़्यादा कुछ भी बुरा नहीं हो सकता, अनफॉर्चुनेट नहीं हो सकता इन हिज सर्कमस्टेंसेज। जैसे हम कभी-कभी कहते हैं ना, जनरली हम जनरल लाइफ में भी कहते हैं कि यार अब इससे बुरा क्या ही होगा अपने साथ, चलो अब जो होगा देख लेंगे, अब इससे बुरा क्या होगा, कहते हैं ना, वही ये लाइन कह रहा है कि चलो ठीक है, अगर आपके साथ कुछ बुरा, लाइन कह रहा है कि if the, if his trouble is self pity, अगर उसे उसके साथ प्रॉब्लम्स हैं तो उसके साथ डील कर सकता है इस तरीके से, ये सोच करके, अपने आप को ऐसे समझा करके, परसुएट करके कि चलो ठीक है ना, अब इस सर्कमस्टेंस से ज़्यादा हमारे साथ और कितनी बुरी सर्कमस्टेंस, यानी कि ये तो अपने आप में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अनफॉर्चुनेट है मेरे साथ, तो अब इससे ज़्यादा बुरा क्या ही होगा मेरे साथ, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट लाइन पे चलते हैं। If fright is his worry, if fright यानी कि अगर डर जो है वो उसकी चिंता है, let him drill exercise design to give bravery, तब उसे कुछ ब्रेवरी एक्सरसाइजेज डिजाइन करनी चाहिए। यानी कि अगर उसके, उसके दिमाग में कोई डर बैठा हुआ है कि यार ये होगा तो कैसे होगा, ये मुझसे नहीं होगा, ये कैसे कर पाऊँगा मैं, किसी भी तरीके का, किसी भी आस्पेक्ट का अगर कोई प्रॉब्लम को लेके कोई डर, अगर कोई फ्राइट अगर दिमाग में है, वो चिंता का जड़ है, अगर रूट है, तो उसे क्या करना चाहिए, ड्रिल करना चाहिए, एक्सरसाइज क्या करना चाहिए, एक ब्रेवरी का डिजाइन, ब्रेवरी डिजाइन करना चाहिए, जिस मतलब ब्रेवरी एक्सरसाइज को डिजाइन करके उस पर उसे वर्क करना चाहिए। फिर कह रहा है courage has been recognised from time immemorial as an as an important virtue. कह रहा है जो साहस है ना, वो टाइम के साथ साथ, टाइम पीरियड के साथ साथ देखा गया है एक इंपॉर्टेंट वर्च्यू के रूप में, यानी करेज जो इंसान का होता है वो उसको टाइम के साथ साथ हर चीज़ में, हर प्रॉब्लम को, हर तरीके की वो को फेस करने की जो, आ, बेसिकली एक हमारी कैपेसिटी होती है उसको डेवलप करता है, ठीक। And a great part of the training of boys and young men has been devoted to producing a type of character capable of fearlessness in battle. अच्छा, बेसिकली मेन के ऊपर बात किया गया है कि हम बेसिकली क्या है कि and a great part of the training, और एक ग्रेट पार्ट ऑफ ट्रेनिंग यानी कि जो ट्रेनिंग जो होता है आप बॉयज़ एंड यंग, जो यंग पीपल का या जो बॉयज़ का जो ट्रेनिंग होता है उसका ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट भी माना गया है और होना भी चाहिए, करेज सिखाया जाना चाहिए। Men has been devoted to producing a type of Character capable of fearlessness in battle. और मेन को बैटल में क्या सिखाया जाता है? बैटल किसी भी तरीके का हो सकता है, सिर्फ रणभूमि, सिर्फ युद्ध भूमि, यानी कि झगड़ा करने वाला, मार करने वाला, तलवार चलाने वाला, ऐसा सिर्फ बैटल नहीं होता है। Life is also a battle, we all know कि लाइफ से बड़ा आज कोई बैटल नहीं है। तो इंसान को, मेन को बेसिकली क्या होता है, इस बैटल में लड़ने के लिए कैपेबल बनाया जाता है, उनको फियरलेस बनाया जाता है। But moral courage and intellectual courage have been much less studied. हमें बैटल में लड़ने के लिए, अब देखिए यहाँ किस बैटल की बात कर रहा है, उस बैटल में जहाँ पे हम तलवारबाजी करते हैं, जहाँ पे हम तीरों से लड़ते हैं। लेकिन कितनी अच्छी लाइन कहा है ये लाइन पढ़ के शायद अगर आप लोगों ने छिछोरे मूवी देखी होगी तो छिछोरे मूवी की वो डायलॉग हमें याद आ गई कि जब एस एस आर क्या बोलते हैं कि सफलता के बाद का प्लान तो सबके पास होता है, सक्सेस के बाद का प्लान तो सबके पास होता है, लेकिन अगर हम एक बारी अनसक्सेसफुल हो गए, असफल हो गए, तो उस असफलता से हमें कैसे डील करनी है, इसके बारे में कोई बात न तो करता है और न करना चाहता है। क्योंकि असफलता से कोई बात, असफलता किसी असफल पर्सन से इवन कोई नज़र भी मिलाना नहीं चाहता है। और यही बहुत सही लाइन कर रहा है कि but moral courage and intellectual courage have been much less studied. लेकिन जो मॉरल करेज है, जो इंटेलेक्चुअल करेज है, हमें दिमागी रूप से, दिमाग से, ब्रेन से हमें कैसे थोड़ा सा करेजियस होना चाहिए, कैसे स्ट्रांग होना चाहिए, ठीक ना। हमारा मॉरल, हमारा मोराल जो है थोड़ा कैसे वो हाई होना चाहिए। अगर हम थोड़ा प्रॉब्लम में भी हैं, थोड़े थोड़े अगर थोड़ी असफलता भी हमें फेस करनी पड़ रही है, बार बार फेस करनी पड़ रही है, तो हमारा मोराल फिर भी कैसे बूस्ट होना चाहिए, ये कभी नहीं सिखाया जाता। क्योंकि अपना जो सोसाइटी है ना, अपना जो सोसाइटी है ये सक्सेस सेंटर्ड सोसाइटी है, ये सक्सेस सेंटर्ड सोसाइटी है, ठीक ना। आप सफल हैं then people will give you a name, people, people will make a relationship with you, otherwise आपका कोई वैल्यू नहीं है। बेसिकली ये रियल है और आप सब इससे कहीं ना कहीं जूझे होंगे, समझ रहे होंगे इस चीज़ को। मैंने कहा था ना कि ये आरसी काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है और बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि बेसिकली पूरा ह्यूमन लाइफ पे बेस्ड है, ठीक। चलिए चलते हैं नेक्स्ट लाइन पे। They also however have their technique, लेकिन उनके पास भी अपने क्या होते हैं, टेक्निक होते हैं। Admit to yourself every day at least one painful truth, you will find it it quite useful. कह रहा है कि आप अपने आप में ना एक ऐसा आदत, एक ऐसी हैबिट डेवलप करिए कि आप एक अपने अपने बारे में ना एक, एक सबसे जो बीटर ट्रूथ हो उसको एक्सेप्ट करने की हैबिट डेवलप करिए। एंड जनरली मैं भी आपको बता रहा हूँ कि जिस, जिस भी पर्सन के अंदर ये आदत आ गई, ये एक्सेप्ट, एक्सेप्टेबिलिटी की आदत आ गई, जिसको ये एक्सेप्ट करना आ गया कि हाँ ये मेरे अंदर कमी है, this is, this is lack in me, तो वो बंदा कभी लाइफ में अनसक्सेसफुल नहीं हो सकता। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, किसी न किसी सेक्टर में वो बहुत बड़ा एक सक्सेसफुल पर्सन बनेगा, ठीक। तो admit to yourself every day at least one painful truth, एक जो सबसे कष्टदायी सत्य हो ना, आप उसको एक्सेप्ट करना सीखिए। You will find it quite useful, आप इसे बहुत उपयोगी पाएंगे। Teach yourself to feel That life would still be worth living. क्या लाइन क्या कह रहा था यहाँ देखिए, कह रहा था ना कि you will find it quite useful, quite useful teach yourself. आप इसको बहुत उपयोगी पाएंगे टू फील, अपने आप को ये बताने में, teach yourself to feel that, ये आप महसूस कर पाएंगे ये बता करके, वो बीटर ट्रूथ आप एक्सेप्ट करेंगे तो आप ये महसूस कर पाएंगे कि life would still be worth living. यानी कि आप लाख समस्याओं से जूझ रहे हैं, लाख प्रॉब्लम्स आपके सामने हैं, आप, आप असफलता पे असफलता, असफल होते जा रहे हैं कंटिन्यूसली, फिर भी ये जो ज़िंदगी है ये वर्थ लिविंग है, ये जीना मांगती है, हम इसे ऐसे ही इसको ख़त्म नहीं कर सकते। Even if you were not as as of course you are, ठीक ना, अगर आप नहीं होते तो भी आप हो immeasurably, immeasurably superior to all of your friends in virtue and in intellectual. आप नहीं होते, आप नहीं थे या नहीं होते ये आप मान सकते हो, लेकिन फिर भी हो आप। कितनी अच्छी लाइन करा है, इसे कहते हैं मोरल बूस्ट करना, मोरल बूस्ट करना, मोरल बूस्ट करने वाली लाइन। एज ऑफ कोर्स बिल्कुल ही, यू आर इमेजरेबली सुपीरियर, आप अनगिनत अच्छे हैं, श्रेष्ठ हैं, टू ऑल योर फ्रेंड्स, अपने सभी दोस्तों से, इन वर्च्यू, नेचर में, गुण में, एंड, एंड इन इंटेलिजेंस, और बुद्धिमत्ता में। कब? जब जो पीछे जितने अच्छे नेचर बताए गए हैं उन नेचर को अगर आपने एडॉप्ट किया हुआ है, अगर आपके अंदर वो नेचर है तो exercise of this kind protract, protra-, sorry, protracted through numerous years will. कह रहा है ना कि ऐसी जो एक्सरसाइज होती है वो आपकी ज़िंदगी में ना बहुत लंबी जाती है। प्रोट्रैक्टेड मीन्स होता है long time, through numerous years, long time तक, मतलब कि अनगिनत, अनगिनत ईयर्स तक आपके साथ रहती है। एंड क्या कह रहा है कि numerous years will enable doing might free you from the empire of fear on a very large scale. और कह रहा है ना कि इस तरीके से इन चीज़ों को एक्सेप्ट करके ना आप अपने आप को एक, अपने आपका एक एम्पायर, आप एक स्टेट आप खड़ा कर लोगे जिसमें कोई डर नहीं होगा, कोई फियर नहीं होगा, ठीक ना। इतने बड़े लेवल पे आप फियरलेस हो जाओगे, इतना कॉन्फिडेंस आप में आ जाएगा, ठीक, समझ में आया। तो आप लोगों ने देखा आरसी कितना इंपॉर्टेंट भी था और कितना नॉलेजेबल था कि हमें ये एक लेसन भी सिखा गया कि आज की लाइफ कैसी है और हमें लाइफ कैसी जीनी चाहिए, समझ में आया। तो चलिए अब इस पे बेस्ड हम मैंने सिक्स क्वेश्चन लिए हैं, उन सिक्स क्वेश्चंस को करेंगे। पहला क्वेश्चन कह रहा है what does calculated affection mean, यानी कि कैलकुलेटेड अफेक्शन के बारे में जो हमने पढ़ा था कि कुछ लोग होते हैं वो क्या करते हैं, कैलकुलेट करके अफेक्शन करते हैं, कैलकुलेट करके सामने वाले से प्रेम करते हैं। कुछ लोग होते हैं जब उन्हें मतलब होता है तब वो आपके पास फ़ोन करेंगे कि हाँ हमें ये काम है ज़रा कर दो, नहीं मतलब है तो कभी आपके पास वो एक मैसेज तक ड्रॉप नहीं करेंगे। तो वही क्वेश्चन कह रहा है कि what does calculated affection mean, तो कैलकुलेटेड अफेक्शन का मतलब क्या है। तो पहला ऑप्शन देखते हैं, Affection which is received unwillingly, एक ऐसा अफेक्शन जो अनिच्छा से, मतलब जो कि ना, जो सामने वाले की इच्छा के बगैर हम एक्सेप्ट करते हैं। चलिए इसको होल्ड पे रखते हैं। Affection which is temporary, affection which is temporary नहीं, इसको तो बिल्कुल नहीं कर सकते, ये कैलकुलेटेड, अ, अफेक्शन में बिल्कुल नहीं आएगा। Affection which is bogus and force, affection, affection which is bogus and force, ये हमें सबसे सूटेबल लग रहा है। अभी आपको समझाते हैं थोड़ा। Affection which comes as an alms, देखिए इसका बेसिकली ए ऑप्शन जो है उसका मतलब क्या है कि affection which is received unwillingly, नहीं, अनविलिंगली कभी अफेक्शन आएगा ही नहीं। अफेक्शन एक ऐसा वर्ड है ना जो आप अनविलिंग होके कभी किसी को दे ही नहीं सकते। लाइक आप, आप, आ, सोचो कि आप, आ, आपका कोई रिजल्ट आया और आप बड़े परेशान हो, लाइक आप अब किसी मार्जिन से आप रह गए किसी फाइनल रिजल्ट में, उस टाइम आपका जो मूड होगा वो मूड किसी भी तरीके से हंसने बोलने, किसी से बात करने या किसी को अफेक्शन देने, लव देने के लायक होगा क्या? Will you be able, will you actually be able to, to provide any affection to anybody in that case? नहीं, कभी नहीं। तो ऑप्शन नंबर ए अपना रिजेक्ट हो जाएगा। ये पहले मैंने बता दिया कि अफेक्शन टेम्पररी क्या है, विच इज़ टेम्पररी, नहीं, ऐसा नहीं होता है। अफेक्शन टेम्पररी नहीं होता, या तो होता है या तो नहीं होता। हाँ, ये होता है कि सामने वाला क्या करता है, अगर टेम्पररी होता तो फिर ऐसा नहीं होता। बहुत सारा आप लोग एग्जाम्पल देखिए, बहुत सारे लोग होते हैं जो एक साल दो साल बाद कॉल करते हैं हमारे पास और हमसे क्या कहते हैं कि ज़रा ये कर दीजिए, वो कर दीजिए, ये फिर बहुत सारे काम बताने लगते हैं। तो टेम्पररी नहीं होता, किसी न किसी वजह से वो जुड़ा होता है, सामने वाला, सामने वाला आपसे किसी न किसी वजह से जुड़ा होता है, टेम्पररी नहीं होता है। हाँ, लेकिन उसका जो वो अफेक्शन होता है ना, वो कैलकुलेटिव होता है। कैलकुलेटिव मतलब सेल्फिशनेस से भरा होता है, वो अपने हिसाब से आपको डील करने की कोशिश करता है। चलिए ऑप्शन नंबर थर्ड क्या है, affection which is bogus and force, यानी कि ऐसा अफेक्शन जो बिल्कुल दिखावा हो, इसको बिल्कुल आप कह सकते हैं कि मतलब जब सामने वाले को ज़रूरत पड़ा तो उसने आपसे प्रेम से बात किया, ठीक, प्रेम से बात किया, अपना काम निकाल लिया, फिर वो आपसे कोई मतलब नहीं रख रहा। इस तरीके के बेसिकली अफेक्शन को कैलकुलेटेड अफेक्शन कहते हैं। So option number C will be our correct option. चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। According to the passage a happy man, passage के अकॉर्डिंग, सॉरी पैसेज के अकॉर्डिंग हैप्पी मैन कौन है? इज सेल्फ एंगेज्ड, कभी नहीं हो सकता, क्योंकि सेल्फ सेंटर्ड तो हमने पढ़ा ना, एक आदमी जो सब्जेक्टिव थिंकिंग रखता है, सेल्फ सेंटर्ड होता है, तो वो कभी कभी हैप्पी मैन हो ही नहीं सकता। सेकेंड पढ़ते हैं, has free affection and wide interest. Obviously ये तो हमने लाइन में ही पढ़ा था, चलिए सी भी देख लेते हैं। Is from, is free from outward passion, नहीं, कभी नहीं हो सकता। जैसे ही वो आउटवर्ड पैशन से फ्री होगा फिर वो तो क्या हो जाएगा, सेल्फ सेंटर्ड हो जाएगा ना। जैसे बाहर की दुनिया से जैसे ही वो अपना नाता तोड़ेगा सेल्फ सेंटर्ड हो जाएगा। तो ये तो पहले वाले ऑप्शन से मैच कर रहा है। हैज़ नो ग्रज, नहीं, ये भी नहीं होगा। नन ऑफ दीज नहीं होगा, क्योंकि हमारा ऑप्शन नंबर बी डायरेक्टली दिया हुआ है कि has free affection and wide interest. आप लोग सबसे पहले पैसेज में, अ, पहले तीन चार लाइन में आप ये लाइन पढ़ेंगे तो आपको बिल्कुल क्लियरली दिख जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए तीसरे क्वेश्चन पे चलते हैं।
Which of the following statement is not true in the context of this passage. तो ये जो पैसेज हम लोगों ने पढ़ा है इसके कंटेक्स्ट में कौन सा सही नहीं है, तो हम लोग पढ़ते हैं। पैसेज हम लोगों ने बहुत अच्छे से रीड किया है, तो आई होप कि आप लोगों को पूरा कंटेक्स्ट पैसेज का याद होगा, क्योंकि अगर का-, यही वो क्वेश्चन होते हैं ना जहाँ पे हम अप्रोच सही नहीं अप्लाई कर पाते हैं और हमारे क्वेश्चन क्या हो जाते हैं, रॉन्ग हो जाते हैं। चलिए पढ़ते हैं। The happy man has wide interest, ये तो सही है। हमें क्या पूछा, नॉट ट्रू। तो आप लोग क्लियरली देख पा रहे होंगे कि जिसके पास वाइड इंटरेस्ट होता है हैप्पी मैन होता है, बिल्कुल सही है। Courage has been recognised as an important virtue, ये हम लोग लास्ट के पैरा में, लास्ट के, अ, ला, सेकंड लास्ट पैरा में हम लोगों ने ये लाइन पढ़ा था कि करेज, करेज को क्या होना चाहिए, एक वर्च्यू के रूप में रिकॉग्नाइज करना चाहिए। ये भी, ये ट्रू है, पहला भी ट्रू है, बी भी ट्रू है। A happy man lives objectively, ये तो पहले पैसेज की लाइन है, कोई ऑप्शन ही नहीं है ये गलत होने का। A happy man doesn't demand affection, obvious सी बात है, डिमांड कौन करता है, जो आदमी सेल्फ सेंटर्ड होता है, डिमा-, डिमांड करता है, लेकिन वो अफेक्शन क्या होता है उस पर बिस्टोड नहीं होता, क्योंकि डिमांड करने वाले को अफेक्शन बिस्टोड नहीं होता है, ठीक ना। तो ये क्या हो जाएगा, ये लाइन बिल्कुल ऑप्शन डी भी बिल्कुल सही है कि हैप्पी मैन जो होता है वो डिमांड नहीं करता अफेक्शन का, वो फ्रीली अफेक्शनेट होता है, यानी सबको अफेक्शन खुद भी देता है और फिर बदले में रिटर्न के रूप में लोग उसे अफेक्शन देते हैं। तो डी भी सही है। Moral courage and intellectual courage has been extensively studied. अच्छा देखिए, हम लोगों ने लास्ट पैसेज में क्या पढ़ा था कि हमें बैटल में, हमें बैटल में लड़ना तो सिखाया जाता है, ठीक ना। We have been trained to fight in battle, how we have to fight in battle, we are actually trained in all of them actually. But line में ही लिखा था, लास्ट लाइन, लास्ट पैसेज में लिखा था कि moral courage and intellectual courage अभी तक हमें किसी कहीं क्लास में कहीं सब्जेक्ट के तौर पे सिखाया नहीं जाता, बट यहाँ क्या कह रहा है कि हमें एक्सटेंसिवली ये सिखाया जाता है, पढ़ाया जाता है। तो ऑब्वियस सी बात है ये बिल्कुल गलत है, तो option number E will be our correct answer. ये कहीं भी पैसेज के कॉन्टेक्स्ट में ऑप्शन नंबर ई नहीं था। यहाँ कह रहा है सिखाया जाता है और ऑप्शन हमें पैसेज क्या कह रहा था, नहीं सिखाया जाता है, ठीक। तो यहाँ अपना आरसी होता है ख़त्म। सॉरी अभी नहीं, अभी और भी क्वेश्चन है, सॉरी कर लेते हैं। Which of the following virtue according to the passage has been recognized for long as an important virtue? अच्छा कह रहा है कि कौन सा ऐसा वर्च्यू होता है जो बहुत लॉन्ग टाइम तक क्या होता है, रिकॉग्नाइज किया जाता है, कौन सा ऐसा? आइसोलेशन, आइसोलेशन तो फिर सेल्फ सेंटर्ड हो गया ना, कि आप अकेले अकेले जीते हो अपनी ज़िंदगी। ऑब्लेशन, ऑब्लेशन का मतलब बेसिकली होता है यज्ञ, तो यहाँ इसका कोई सेंस ही नहीं है, ठीक ना। जैसे यज्ञ का मतलब हुआ कि आप साधु संत बन जाइए, सारी चीज़ों से निकल जाइए, आगे निकल जाइए, मतलब किसी दुनिया से कोई मतलब ना रखिए, तो इससे भी कोई मतलब नहीं है। हमें वर्च्यू पे वर, हमें वर्च्यू पे बात करनी है, ठीक ना, जो सबसे लॉन्ग टर्म तक क्या किया जाता है, रिकॉग्नाइज किया जाता है। करेज, ऑब्वियसली करेज हो सकता है क्योंकि हमने पूरे वर्च्यू में करेज की ही बात की है, ठीक ना। अनअसर्टिवनेस, अनअसर्टिवनेस में बेसिकली होता है, अनअसर्टिवनेस एक ऐसा नेचर होता है, एक निगेटिव नेचर होता है जिसके अंदर जैसे जो लोग अपने ऊपर सेल्फ कॉन्फिडेंट नहीं होते हैं उनके उस नेचर को, अपने ऊपर सेल्फ कॉन्फिडेंट न होने के नेचर को अनअसर्टिवनेस कहते हैं, ठीक ना। नन ऑफ दिस का कोई ऑप्शन नहीं है, तो करेज यहाँ पे क्या हो जाएगा, अपना सही आंसर हो जाएगा, ठीक ना, क्योंकि करेज ही एक ऐसा वर्च्यू है जिसको लॉन्ग टर्म तक रिकॉग्नाइज किया जाता है, ठीक ना। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन पे आइए। Which of the following words similar in the meaning of the word simulated as used in the passage, यानी कि जो वर्ड साइमुलेटेड है उसका सिमिलर वर्ड कौन है, ठीक ना। तो साइमुलेटेड, एकोमोडेटेड मतलब क्या होता है कि बेसिकली जोड़ घट, जोड़ना घटाना, ट्रस्टेड विश्वसनीय, डायरेक्टेड मतलब दिशा निर्देश देना, इंटी इंटिएटेड मीन्स क्या होता है, नकल करना, नकल करना यानी कि नकल करना मतलब कि अगर एक लाइन चल रही है तो इसके साथ साथ चलना, मतलब पैरेलल चलना, साइमल्टेनियसली चलना। तो साइम साइमुलेटेड मतलब क्या होता है कि साथ साथ चलना, साथ साथ चलना, जैसे बोलना, जैसे मैं अभी बोल भी रहा हूँ लिख भी रहा हूँ, this is simulated, this is simulated work, ठीक है ना। लाइक उसी तरीके से इमिटेटेड मीन्स भी होता है साइमल्टेनियसली किसी काम को करना, इमिटेटेड मीन्स क्या होता है, साइमल्टेनियस, ठीक ना। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। A man who is suffering from the feeling of self pity should, एक पर्सन जो सेल्फ पीटी से क्या कर रहा है, जूझ रहा है, परेशान है खुद की समस्याओं से, उसे क्या करना चाहिए। तो हम लोगों ने पढ़ा था ना कि उसे अपने आप को क्या करना चाहिए, एक ऐसे मैनर में अपने आप को आ, क्या करना चाहिए, ले जाना चाहिए, उससे अपने आप से ऐसी बातें करनी चाहिए कि चलो ठीक है, अभी इससे ज़्यादा बुरा मेरे साथ कुछ हो नहीं सकता है। इस तरीके की चीज़ें, इस तरीके के मैनर में जाके उसको अपने आप को समझाने की कोशिश करनी चाहिए। चलिए हम ऑप्शन रीड करते हैं। Develop develop a feeling of fearlessness, तो ये तो ऐसे तो डेवलप होगा नहीं, इसके कुछ प्रोसेसिंग होंगे। चलिए persuade himself that everything is all right in his circumstances, क्या अच्छा, क्या लाइन में, अच्छा बेसिकली हम लोगों को कॉन्टेक्स्ट में बताना है आरसी के, वरना सही तो सारा लगेगा। देखिए कह रहा है develop a feeling of fearlessness, क्या उसमें ये सिखा, ये कहा गया था कि आप डेवलप करिए फियरलेसनेस को और फिर आपको पता चल जाएगा कि आप मतलब आपका ये जो प्रॉब्लम है आप उससे बाहर निकल आएंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। हमें पैसेज में क्या दिया गया था कि हमें अपने आप को ये समझाना है कि चलो ये जो चीज़ हमारे साथ हो रही है ना, ये जो है कि आ, एक प्रॉब्लमेटिक सेशन है, उसको अपने आप को समझाना है। उस क्या करता है कि अपने आप को आप समझाइए, अपने आप को कंट्रोल में रखिए, ये कह के कि हाँ चलो अब जो हो गया हो गया, अब इससे बुरा मेरे साथ कुछ और नहीं हो सकता है। सीक अफेक्शन फ्रॉम अदर्स, नहीं, सीक करने से अफेक्शन कभी मिलता नहीं है, ये हम सब जानते हैं, ठीक ना। Control his passions and emotions, it can be hold, hold, इसको होल्ड पे रखते हैं। Consult an expert to dialogue in trouble, नहीं ऐसा, ऐसा नहीं होता। हमें लग रहा, देखिए ये ऑप्शन नंबर दो जी डी जो है ये सबसे सबसे सूटेबल ऑप्शन लग रहा है, क्योंकि कंट्रोल हिज पैशंस बेसिकली हमारा जो वो लाइन था जिसमें हमने कहा कि अपने आप को ऐसे मैनर में ले जाइए जहाँ पे आप अपने आप से खुद ये कह पाइए, खुद ये कह पाइए कि चलो ठीक है, अब मेरे साथ जो हो गया हो गया, अब इससे ज़्यादा बड़ा मेरे साथ कुछ नहीं हो सकता, और होगा भी तो थोड़ा देख लेंगे, थोड़ा और सह लेंगे, ठीक। तो ऐसे में क्या करना होता है, हमें अपने इमोशंस को, अपने पैशंस को, अपनी जो थिंकिंग्स होती है उसको थोड़ा एक बाउंड्री में रखना होता है। इसलिए यहाँ अपना जो उसके उस सेंस के अकॉर्डिंग जो ऑप्शन नंबर डी होगा वो अपना करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे अपना आरसी का सेशन जो है वो होता है ख़त्म। एक सेकंड मैं थोड़ा रब कर देता हूँ। आरसी का सेशन अपना ख़त्म हो गया, और आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि ये सेशन कैसा था आरसी का, ठीक, बढ़िया था कि नहीं, कैसा लगा आप लोगों को। अगर आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो मैं आरसी का एक रेगुलर सेशन डेली बेसिस पे एक सीरीज मैं Reading Comprehension का चला दूंगा, जिसमें आज तो मैंने प्रीलिम लेवल का लिया था, मैं मेंस लेवल की आरसी भी लेकर के, मेंस लेवल की आरसी भी लेकर के आऊँगा। और प्लीज़ अगर आप लोग चैनल पे आते हैं, वीडियो देखते हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं डेली करंट अफेयर भी अपडेट करता रहता हूँ, करंट अफेयर भी पढ़ाता हूँ, तो आप लोग डेली करंट अफेयर का शो भी आकर के इस चैनल पे देख सकते हैं, डेली करंट अफेयर शो भी आप लोग देख सकते हैं, ठीक। चलिए guys, thank you so much for watching the video and I hope कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। कमेंट बॉक्स में बताइएगा, अगर कहीं कोई प्रॉब्लम आई होगी तो मैं कमेंट बॉक्स में उसको रिप्लाई कर दूंगा। चलिए, थैंक यू सो मच।